हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। तो मैं फिर से आ गई हूँ कुछ अमेजिंग और बहुत ही यूज़फुल घर और kitchen से जुड़े tips एंड hacks लेकर, जो मेरे लिए तो बहुत ही ज़्यादा काम के हैं और उम्मीद करती हूँ आपके लिए भी बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होंगे। अगर आज का वीडियो आपको यूज़फुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं आज की हमारी सबसे पहले टिप। तो देखिए यहाँ पर लिया है मैंने बच्चों के जो टी शर्ट्स हैं उनको, और जो बच्चों के टी शर्ट्स होते हैं ना, आप देखते होंगे उस पर फ्रंट साइड में तो ज़रूर कुछ ना कुछ प्रिंट या वर्क रहता ही है, और अगर हम प्रेस से उसको प्रेस करते हैं तो वो जो प्रिंट होता है वो भी ख़राब हो जाता है। साथ के साथ जो हमारा प्रेस है उसमें भी उसके दाग लग जाते हैं, ख़राब हो जाता है प्रेस। तो आप एक काम करिएगा, जब भी आप इस तरीके के टी शर्ट्स वगैरह प्रेस करिए, क्योंकि अगर हम साइड में प्रेस कर लेते हैं और जहाँ पर प्रिंट है वहाँ पर अगर हम प्रेस नहीं करते हैं तो टी शर्ट जो होता है बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है देखने में, बहुत ही ज़्यादा उस पर रिंकल्स रहते हैं। तो इस तरीके से आप पेपर वहाँ पर रख कर उसके बाद ऊपर से आप प्रेस करिए तो बहुत ही अच्छे से जो है टी शर्ट जिस पे प्रिंट इस तरीके होते हैं वो प्रेस हो जाते हैं, बिना प्रेस ख़राब हुए और बिना वो जो प्रिंट होता है वो हटे हुए। तो इस तरीके से सिंपल सी ट्रिक है और आपका काम बेहद आसान हो जाएगा। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये वाली टिप भी ज़रूर यूज़फुल लगी होगी, तो ज़रूर करिएगा। तो चलिए देखते हैं आज की हमारी अगली टिप कौन सी है। कई बार ऐसा होता है खाना खाते समय जो सब्जी होती है उसकी ग्रेवी हमारे कपड़ों पे गिर जाती है, उसका जो हल्दी का दाग है वो हमारे कपड़ों पे रह जाता है। तो इसको छुड़ाने के लिए आपके साथ एक टिप शेयर कर रही हूँ। जब भी आपके साथ इस तरीके से कपड़ों पर हल्दी वगैरह का दाग लग जाए तो वहाँ पर आप थोड़ा सा रख दीजिए बेकिंग सोडा। उसके बाद आपको यहाँ पर लेना है नींबू। तो नींबू का अगर आपने जूस निकाल लिया, आपके पास छिलके हैं तो आप वो भी ले सकते हैं, उसमें भी काफ़ी मात्रा में जो होता है वो नींबू का जूस रहता ही है। तो उस एरिया पर आप इस तरीके से थोड़ा सा रब करिए। रब करते ही आप देखिएगा जो हल्दी का दाग लगा है बहुत ही ज़्यादा लाइट होने लगेगा। उसके बाद आप इसको सादे पानी से वॉश करिए। वॉश करने के बाद हल्का सा आप साबुन लगा लीजिए और उसके बाद आप देखिएगा बहुत ही अच्छे से जो है ये दाग जो लगा था वो साफ़ हो जाएगा। और हल्का सा अगर दाग रह जाता है तो उसको आप अच्छे से धूप में सुखा लीजिए। हल्का फुल्का जो दाग होगा ना वो धूप में अच्छे से सूखने के बाद अच्छे से हट जाता है। तो आ, कभी भी अगर इस तरह की प्रॉब्लम होती है तो इस तरीके से उसको क्लीन ज़रूर करके देखिएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट टिप। जब कभी हम बाहर जाते हैं, जैसे अभी गर्मी का टाइम है तो हाथ में हम एक हैंकी तो ज़रूर लेते हैं और बहुत सारे ऐसे सामान होते हैं जिनको हम हाथ में कैरी करते हैं। हमारे पास बैग रहता है, कभी कभार हम बैग में हैंकी को रख लेते हैं और बैग में से जब हम कोई सामान, मोबाइल, पर्स वगैरह निकालना चाहते हैं तो साथ में हैंकी भी निकल जाती है।
या फिर अगर हम हाथ में लेकर कहीं शॉप पे कुछ देख रहे हैं तो हम साइड में हैंकी को रख देते हैं, जिसके बाद शॉप में से निकलने के बाद हमारा जो हैंकी है बहुत बार ऐसा होता है वहीं पर छूट जाता है। तो उसके लिए एक सिंपल सी ट्रिक, आप इस तरीके का एक सेफ्टी पिन ले लीजिए और हैंकी में लगाकर आप जो भी कड़ा पहन रहे हो या फिर ब्रेसलेट पहने हो या फिर घड़ी पहने हो, आप उसमें इस तरीके से पिन कर लीजिए। उसके बाद हैंकी को हाथों में पकड़ लीजिए। अगर आप किसी शॉप पे भी जाते हैं, कोई आपको सामान देखना है, ख़रीदना है, तो आप बेफिक्र होके उसको ईज़िली देख सकते हैं। हैंकी जो है आपके हाथों से बिल्कुल भी छूटेगी नहीं। तो छोटी सी टिप है लेकिन आपको ज़रूर काम आएगी, ज़रूर करके देखिएगा। और टिप अगर यूज़फुल लगी है तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक भी करिएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट टिप। बच्चे अक्सर ऐसा करते हैं कि जो मिरर जो होते हैं ना उस पर अपना कलाकारी करते हैं। कई बार ऐसा होता है लिपस्टिक वगैरह, काजल हो गया, कुछ भी लाइनर वगैरह होता है वो शीशे पर इस तरीके से लगा देते हैं। तो हम क्या करते हैं, कोई कपड़े से या फिर पेपर से उसको साफ़ करने की कोशिश करते हैं। अक्सर हम लोग यही करते हैं कि पेपर उठाया और उसको साफ़ करने लगे, लेकिन वो जल्दी साफ़ नहीं होता है और भी ज़्यादा फैलता है। तो कभी भी अगर इस तरीके का होता है ना तो आप पेपर से साफ़ मत करिए, नारियल तेल लीजिए और एक दो बूंद आप इस तरीके से गिराकर उसको फिंगर से आप मिला दीजिए। देखिएगा जितना भी लिपस्टिक हो या लाइनर काजल हो वो अच्छे से निकल जाता है। उसके बाद आप पेपर लीजिए या फिर एक कपड़ा लीजिए, उससे आप उसको क्लीन करिए, बहुत ही आसानी से साफ़ हो जाता है। तो इस तरीके से देखिए पेपर से साफ़ करने के बाद आप एक कपड़े से भी उसको क्लीन कर दीजिए। जो हमारा मिरर है ना बहुत ही अच्छे से साफ़ हो जाता है, क्योंकि बच्चों को तो हम रोक नहीं सकते हैं, लेकिन ये छोटी छोटी टिप को यूज़ करके हम अपना काम ज़रूर आसान बना सकते हैं। उम्मीद करती हूँ आपको ज़रूर पसंद आई होगी टिप, तो ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट टिप। हम फ्रिज का इस्तेमाल हमेशा करते हैं, लेकिन पूरा फ्रिज साफ़ करते हैं, लेकिन ये जो रबड़ जो होता है ना इसको इग्नोर हम कर देते हैं, साफ़ नहीं करते हैं। और धीरे धीरे क्या होता है, इसमें गंदगी जब जमा होती है तो हमारा जो डोर है वो लॉक होना बंद हो जाता है, जिसके बाद इसके अंदर की जो कूलिंग है वो लीक होती है। तो इसको भी साफ़ आप क्या करिए कि इस तरीके से colgate थोड़ा सा ले लीजिए, वाइट पेस्ट होता है वो थोड़ा सा यहाँ पर इस तरीके से लगाकर एक पुराना ब्रश से आप अच्छे से इसको रब करिए, अंदर जितनी भी गंदगी होगी बहुत ही अच्छे से क्लीन हो जाती है। उसके बाद एक वाइप लीजिए और इस तरीके से वो इसको वाइप करिए। आप देखिए बहुत सारी जो गंदगी है वो निकल के आती है, जो कि हमें पता ही नहीं चलता है इस रबड़ के अंदर है, क्योंकि अगर जब इसमें गंदगी जमा होती चली जाती है ना तो डोर लॉक होना अच्छे से बंद हो जाता है, सही से वो बंद नहीं होता है, चिपकता नहीं है, उसकी ग्रिप जो होती है वो ख़त्म हो जाती है। उसके बाद हमें लगता है कि हमारा जो फ्रिज है वो ख़राब हो रहा है। तो ये छोटी छोटी सी चीज़ें हैं जिनके अगर हम ध्यान देना तो हमारा जो पैसा है वो भी बचता है, साथ में हमारी जो चीज़ें हैं वो भी ख़राब होने से बचती हैं। तो ज़रूर ट्राई करिएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट टिप।
इस तरीके के रेज़र वगैरह हम इस्तेमाल करते हैं। कई बार होता है कि अगर हम कहीं ट्रैवल पे जा रहे हैं तो साथ में लेकर जाते हैं तो बैग में भी इसको रखते हैं। तो बैग में रखने से भी ऐसे ही क्या हो जाता है ना, सारे सामान के साथ हम रख देते हैं तो बैग में से अगर कोई हम सामान ले रहे हैं तो हमारा हाथ जो है वो कट जाते हैं या फिर बैग भी कट जाता है, या फिर अगर हम घर में ही रखते हैं तो जिनके घर में छोटे बच्चे हैं ना तो वो लेकर इससे खेलना स्टार्ट कर देते हैं। कई बार उनकी फिंगर्स जो है वो कट जाती हैं या फिर कहीं पर भी कपड़े वगैरह पर वो चलाने लगते हैं तो जिससे जो कपड़ा है वो भी कट जाता है। तो इसके लिए छोटी सी टिप, इस तरीके के जो पेपर क्लिप्स जो होते हैं ना वो आप लीजिए। ये बहुत ही ज़्यादा हार्ड होता है, मतलब जल्दी ये खुलता नहीं है, बहुत ही ज़्यादा इसको पुश करना पड़ता है तब जाके ये खुलता है। तो इससे आप है ना आगे साइड में इस तरीके से अगर लगा देते हैं ना तो बच्चे बिल्कुल भी इसको लेंगे लेकिन उसका यूज़ नहीं कर पाएंगे और जो हाथ वगैरह कट जाता था वो भी डर नहीं रहेगा। साथ में अगर आप बैग में रखते हैं तो आपका बैग भी जो है वो कटने और ख़राब होने का डर नहीं रहेगा। तो छोटी सी टिप है लेकिन इस तरीके से यूज़ करके आप जो है अपना काम भी ईज़ी कर सकते हैं। ज़रूर ट्राई करिएगा। तो चलिए देख लेते हैं हमारी नेक्स्ट टिप। जब कभी हम नेल्स को कट करते हैं तो आप देखते होंगे जब हम नेल्स कट करते हैं ना तो वो उड़ उड़ के काफ़ी एरिया में वो फैल जाता है। तो जब हम उसको साफ़ तो करते हैं लेकिन बड़े जो कण होते हैं, जो बड़े नेल्स होते हैं उनको तो हम उठा लेते हैं, लेकिन छोटे-छोटे जो पार्टिकल्स होते हैं वो रह जाते हैं। तो उसके लिए क्या आप काम करिए, जब भी आप नेल कट करिए ना तो इस तरीके का एक सेलो टेप लीजिए और एक छोटा सा टुकड़ा आप कट कर लीजिए। आप देखते होंगे नेल कटर में साइड में थोड़ा सा गैप रहता है, तो उस गैप पर आप सेलो टेप को कुछ इस तरीके से चिपका दीजिए। दोनों साइड हमें ये काम करना है, जो भी दोनों साइड गैप है ना वहाँ पर हमें सेलो टेप को अच्छे से चिपका लेना है। उसके बाद जब भी आप नेल कटर से अपना नेल को कट करिएगा ना, आप देखिएगा जो नेल्स होते हैं ना वो जब हम नेल को कट करते हैं तो साइड होके ही वो निकलता है, तो साइड होते हुए जो सेलो टेप हमने लगाया ना उसमें जाके वो चिपक जाएगा, जिससे आपके जो जहाँ पर आप कटिंग कर रहे हैं अपने नेल्स की वहाँ पे गंदगी नहीं फैलेगी और इसको आपको साफ़ करना भी नहीं पड़ेगा। जब आप अपने नेल्स को कट कर लीजिएगा तब आपको क्या करना है, बस सेलो टेप को आप निकालिए और आप देखिएगा कि जितने भी नेल्स आपने कट किए हैं वो सब सेलो टेप के अंदर चिपक जाते हैं और उसके बाद आप उसको निकाल कर डस्टबिन में मोड़ के फेंक दीजिए। तो हो गया ना आपका काम बहुत ही ज़्यादा आसान। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से जो है ये हमारा काम इजी कर दिया है। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये वाली टिप भी ज़रूर यूज़फुल लगी होगी, तो ज़रूर करिएगा। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो, कैसे लगे हैं आज के tips and tricks, उम्मीद करती हूँ आपको ज़रूर पसंद आए होंगे। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक करिएगा। चैनल पे अगर आप पहली बार विज़िट किए हैं तो इसे सब्सक्राइब करिएगा और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा आपको इनमें से कौन सी टिप सबसे ज़्यादा यूज़फुल लगी है और आप मेरा वीडियो कहाँ से देख रहे हैं ताकि मैं जान सकूँ मेरा वीडियो कहाँ तक गया। कल फिर मिलती हूँ ऐसी अमेजिंग से कुछ tips के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। Good bye.